ufc की दुनिया में आप शायद से कुछ भी प्रेडिक्ट कर सकते होगे, आपकी प्रेडिक्शंस बहुत अच्छी होगी, लेकिन आप यह दुनिया में कोई भी प्रेडिक्शन करने वाला बंदा ये प्रेडिक्ट नहीं कर सकता कि Khamzat chimaev अगली किसके साथ फाइट करने वाले हैं या वो अगला कॉल आउट किसको कर दें, कोई भरोसा नहीं है। ऐसा ही हुआ है अभी रिसेंटली वापस से Khamzat chimaev की टीम के बंदे, उनके टीम के भी बंदे नहीं, उनके कोच जो उनके हेड कोच है, उन्होंने अब कॉल आउट कर दिया है कॉनर मैकग्रेगर को। और उनका ये कहना है कि कॉनर मैकग्रेगर के साथ ufc में Khamzat chimaev की फाइट बहुत ही इंटरेस्टिंग हो सकती है, ये one of the mega fights बन सकती है और ये ट्राई करेंगे इन फ्यूचर की ये फाइट बने।
सब ये चीज़ें
समझिए ऑब्वियसली Khamzat chimaev बहुत फेमस है, बहुत ही इंटरेस्टिंग फाइटर है, लोगों को उसकी फाइट्स देखना पसंद है, काफ़ी इंटरटेनिंग वे में फैशन में अपनी फाइट्स को फिनिश करता है। लेकिन पिछले एक डेढ़ साल से हमने नोटिस करा है कि ufc और Khamzat chimaev खुद भी अपने कैरियर को थोड़ा फंबल करा रहे हैं, उनका कैरियर थोड़ा डाउनहिल ज़रूर गया है पिछले एक साल में। ऐसा मैं इसलिए कह रहा हूँ कि आप सब खुद ही नोटिस करिए, जितनी Khamzat chimaev के पास हाइप थी 2020 में जब उसने डेब्यू करा था, तीन महीने में तीन फाइट्स लेके तीनों फाइट्स को पूरी तरह से फिनिश करना फर्स्ट राउंड में, वो वाली हाइप अब फील होती है क्या 2023? लेकिन तीन साल हो गई हैं, अभी तक Khamzat chimaev ने कोई भी बड़े लेवल का कंपटीशन नहीं फाइट करा। एक फाइट करी उन्होंने गिलबर्ट बर्न्स के अगेंस्ट, जो कि बहुत क्लोज डिसीजन में चली गई। उसके बाद से Khamzat chimaev का तो कुछ अता पता ही नहीं है कि वो कब किसके साथ फाइट करने वाले हैं। ufc 279 में उनकी फाइट होने वाली थी नेट डियाज के अगेंस्ट, जो कि बहुत लोग बोल रहे थे एक बहुत बड़ा मिसमैच था, Khamzat chimaev को कभी ये फाइट एक्सेप्ट करनी ही नहीं थी। तो चलो, लेकिन एक बार को उन्होंने फाइट एक्सेप्ट कर भी ली, लेकिन उसके बाद से उनकी फाइट वहाँ पर उन्होंने वेट मिस करा आठ पाउंड से, जिसके कारण वो फाइट कैंसिल हुई। ufc को इतना ज़्यादा लॉसेस झेलना पड़ा, नए अपोनेंट केविन हॉलैंड को भले उन्होंने हरा दिया बहुत अच्छी तरीके से। तो यार देखिए, यही सारी चीज़ें थी। साथ ही साथ Khamzat chimaev का एक और चीज़ चलते रहता है, वो साथ ही साथ वो बहुत सारे लोगों को कॉल आउट करते रहते हैं। साथ ही साथ जैसा कि हमें पता था ufc 282 के बाद उन्होंने कॉल आउट कर दिया था alex pereira को। उन्होंने ये बोला था वो alex pereira को फाइट करेंगे, मिडिल वेट की बेल्ट जीतेंगे। एलेक्स ने सामने से बोला कि ufc 283 में हम फाइट कर सकते हैं अगर आप चाहो तो, लेकिन Khamzat chimaev ने फिर उससे भी पुल आउट कर लिया। आपको याद होगा कि उसने लास्ट ईयर फिर कॉल आउट करा, बिलाल मोहम्मद को बोला था कि उसके साथ फाइट करेगा नेट डियाज के फाइट के बाद, लेकिन बिलाल मोहम्मद के साथ फाइट नहीं करा। अभी वेल्टर वेट डिवीजन में वो वापस आके बिलाल मोहम्मद से फाइट कर सकता है, लेकिन वो फाइट नहीं कर रहा।
और इसी के साथ
अब उसके कोच का ये कहना है कि वो कॉनर मैकग्रेगर की फाइट चाहते हैं और कॉनर मैकग्रेगर के साथ फाइट करवाना चाहते हैं। तो ये एक बहुत ही बड़ा मिसमैच है Khamzat chimaev के कैरियर को, और Khamzat chimaev को खुद भी ये समझना चाहिए कि उनके कैरियर को कितना ज़्यादा लॉस हो रहा है। उनके पास जो हाइप थी 2020 में वो कहीं ना कहीं काफ़ी ज़्यादा डाई डाउन हो चुकी है और धीरे धीरे उनका पोटेंशियल वेस्ट कर रही है ufc भी, और वो खुद भी अपना पोटेंशियल वेस्ट कर रहे हैं। देखो ऑब्वियसली 2020 में हमें ऐसा लग रहा था कि वो कहीं ना कहीं तुरंत से फाइट कर लेंगे और 21 के एंड तक या 22 तक तो उनको चैंपियन बन जाना चाहिए था, लेकिन अभी तक चैंपियन तो छोड़ो, उन्होंने सिर्फ एक रैंक्ड फाइट करी है और वो टाइटल के कहीं भी आसपास भी नहीं है। जिस डिवीजन में उन्होंने रैंक्ड फाइट करी, अब शायद से ufc नहीं चाहती कि वो वापस से वेल्टरवेट डिवीजन में भी जाएं, क्योंकि ऑलरेडी वेल्टरवेट डिवीजन में उनको फाइट दी थी, main event pay per view main event दिया था ufc ने Khamzat chimaev को, और वहां पर उन्होंने वेट मिस कर दिया। तो अब ufc ऐसा चाह रही है कि उनको वापस से वेल्टर वेट डिवीजन में ना जाए। ufc शायद से फोर्स कर रही है Khamzat Chimaev को मिडिल वेट डिवीजन में फाइट करने के लिए, क्योंकि ufc को कहीं ना कहीं ये लगता है कि वापस से Khamzat Chimaev वेट मिस करेंगे या वो कंटिन्यूसली बार बार वेल्टर वेट का कट नहीं कर सकते। देखिए यार, एक टाइम तक हम भी फ़ैन हैं, मैं भी फ़ैन हूँ, मैं भी Khamzat Chimaev की फाइट का वेट करता हूँ या उसकी फाइट अपडेट का वेट करता हूँ, मुझे भी उसकी फाइट देखना पसंद है। लेकिन एक टाइम तक हम कहीं ना कहीं जाके हमें भी फिर यही लगने लगेगा कि यार ये फाइटर तो सीरियस ही नहीं है। हमारा एमएमए जो एक स्पोर्ट है, ufc जो एक ऑर्गेनाइजेशन है, काफ़ी फास्ट मूविंग ऑर्गेनाइजेशन है, यहाँ नए प्लेयर्स आते जाएंगे आते जाएंगे। तो अगर आपने कहीं पे थोड़ा भी फंबल करा अपने कैरियर को और इतना टाइम ले ऑफ ले लिया फालतू, लोगों का आपके ऊपर से भरोसा उठने लगेगा, लोग नए फाइटर्स की तरफ ज़्यादा जाने लगेंगे और लोगों को फिर ये लगने लगेगा कि देखो यार ये फाइटर सीरियस है नहीं तो हम इसको इतना सपोर्ट क्यों करें।
ऑब्वियसली
Khamzat Chimaev को ऑब्वियसली देखो सारे फाइटर्स की फाइट न्यूज़ आ गई, मई जून जुलाई तक के फाइटर्स की अपडेट्स आ गई कि कब तक कब तक किसकी किसकी फाइट होने वाली है। इनफैक्ट बहुत सारे फाइटर्स ने तो ऑलरेडी फाइट कर भी लिया, लेकिन Khamzat Chimaev की कोई फाइट न्यूज़ ही नहीं आ रही। फाइट न्यूज़ तो छोड़ो, उल्टे पुल्टे कॉल आउट्स आ रहे हैं, कभी मिडिल वेट डिवीजन में, कभी लाइट हैवी वेट की बात करते हैं। और अब उनकी टीम ये फाइट कर रही है एक लाइट वेट कॉनर मैकग्रेगर, जो कि उसके आसपास का भी फाइटर नहीं है Khamzat Chimaev के वेट का, उसको कॉल आउट कर रहे हैं उसके साथ फाइट करने के लिए, जो कि एक बिल्कुल भी फेयर फाइट नहीं होगी, हम सबको पता है। नेट डियाज के साथ भी उनकी फाइट कोई फेयर नहीं थी, हम सबको पता था अगर वो फाइट होती तो डेफिनेटली Khamzat Chimaev उस फाइट को जीत जाते।
और
स्पेसिफिकली अगर कॉनर मैकग्रेगर और Khamzat Chimaev की बात करें तो देखो सिर्फ एक चीज़ में दोनों सिमिलर है और वो है कि पॉपुलैरिटी वाइज कॉनर मैकग्रेगर की बहुत ज़्यादा पॉपुलैरिटी है। Khamzat Chimaev एक राइजिंग स्टार है जिसको लोग कहते हैं कि उनकी पॉपुलैरिटी अगर वो अच्छे से फाइट करे और कैरियर अच्छा उनका जाएगा तो उनकी पॉपुलैरिटी कभी कॉनर मैकग्रेगर जैसी भी हो सकती है, लेकिन ऑब्वियसली हो सकती है, है नहीं। देखो कॉनर मैकग्रेगर को Khamzat Chimaev से सब कंपेयर कर देते हैं, लेकिन कॉनर मैकग्रेगर कब था अपने टाइम पे वो सारे बड़े बड़े फाइट्स लेता था, चैड मेंडिस से फाइट करी, होजे आल्डो से फाइट करी, मैक्स हॉलोवे को हराया, डेनिस सिवर को हराया, अपने टाइम पे सब बड़े बड़े फाइटर से फाइट करता था वो, कोई भी फाइट अवॉइड नहीं करता था या कोई भी फाइट ईजी फाइट्स नहीं पिकअप करता था कॉनर मैकग्रेगर, जिसके कारण आज जो कॉनर मैकग्रेगर है वो अपने काम के कारण है। उसने ऑब्वियसली बहुत टफ फाइट्स ली, फेदर वेट का बेल्ट जीता, फिर लाइट वेट का बेल्ट जीता। जैसा कि Khamzat Chimaev सिर्फ प्लानिंग ही कर रहे हैं पिछले दो तीन सालों से, बड़े बड़े कंटेंडर्स जैसे बिलाल मोहम्मद है उनको हरा के वो प्रूव कर सकते थे एक पॉइंट अपने, लेकिन वो फाइट ही नहीं कर रहे। और अभी तक तो फाइट का छोड़ो, इनफैक्ट ये नहीं डिसाइडेड है कि उनका कौन सा डिवीजन में वो फाइट करने वाले हैं या कौन सा डिवीजन की फाइट करेंगे। कभी उनके फाइटर्स, उनके टीम के बंदे वेल्टर वेट वालों को कॉल आउट करते हैं, कभी मिडिल वेट वालों को कॉल आउट करते हैं। अभी कॉनर मैकग्रेगर को कॉल आउट कर रहे हैं जो कि बिल्कुल भी एक फेयर मैचअप नहीं होगा, क्योंकि लाइट वेट की बॉडी है कॉनर मैकग्रेगर की और Khamzat Chimaev की बॉडी है एक मिडिल वेट की, और फाइट के टाइम पे तो 195 200 पाउंड्स तक भी उनका वेट जाता है। तो कॉनर मैकग्रेगर के साथ कभी Khamzat Chimaev की फाइट हो नहीं सकती, क्योंकि वेट क्लासेस का बहुत ही ज़्यादा डिफरेंस करने में यही सारी चीज़ें होती है। और ये सारे जो उल्टे पुल्टे कॉल आउट्स होते हैं इससे फाइटर की ही क्रेडिबिलिटी गिरती है। तो डेफिनेटली हम यहाँ पर यही चाहेंगे कि Khamzat Chimaev जल्दी से कोई फाइट पिकअप करें। हालांकि अगर उनकी रिसेंट अपडेट का बताओ तो Khamzat Chimaev ने कुछ दिन पहले ये कंफर्म करा है कि वो रमदान के कारण अभी फाइट नहीं करेंगे।
मार्च एंड से लेके अप्रैल एंड तक, मतलब ये एक महीना रमदान का मंथ चलेगा, तो ऑब्वियसली वो उस टाइम तक फाइट नहीं करेंगे उसमें। लेकिन उन्होंने ये बोला था कि वो will be back after Ramadan, मतलब उसके बाद हम अप्रैल के बाद वो वापस आएंगे और उसके बाद हमें देखने को मिलेगा कि वो कब फाइट करेंगे, अराउंड जुलाई अगस्त। आप ये भी देख सकते हो कि 2023 का पूरा आधा साल चला जाएगा और तब तक को भी हमें Khamzat Chimaev की फाइट देखने को नहीं मिलेगी। तो देख सकते हो इससे कितना ज़्यादा लॉस होगा Khamzat Chimaev की हाइप को और पॉपुलैरिटी को, और इतना बढ़िया पोटेंशियल वेस्ट हो रहा है, उनका प्राइम ईयर्स ऐसा वेस्ट। यही सारी थी अपडेट्स जो Khamzat Chimaev के फाइट के रिगार्डिंग थी।
और कर रहे हैं वो।
तो आप इससे सबसे देख सकते हो कि Khamzat Chimaev को कितना ज़्यादा नुकसान हो रहा है उनके खुद की ये इनएक्टिविटी के कारण, और उनको जल्दी से फाइट लेनी चाहिए क्योंकि देखिए ये बहुत ही फास्ट मूविंग स्पोर्ट है, बहुत जल्दी डेवलप होता है। तीन साल ऑलरेडी बहुत बहुत बड़ा टाइम होता है, तीन साल ऑलरेडी तीन साल हो गए हैं ufc में, अब तक तो उनको टाइटल फाइट करनी चाहिए थी। जैसा वो कहते हैं कि उनका पोटेंशियल है, वो दो दो बेल्ट जीतने वाले हैं, तो अब तक तो उनको एक फाइट जीतनी चाहिए थी, कोई रैंक्ड अपोनेंट को पूरी क्लियर तरीके से हराना चाहिए था। आप देख सकते हो कि दागिस्तान से और बहुत सारे अलग अलग जगह से रशिया के और भी फाइटर्स ufc में ऑलरेडी आ चुके हैं। शार्ट पुटिन का नाम हमने सुना था, वो भी उन, उसको भी ufc ने साइन कर लिया। तो डेफिनेटली नए वेव्स और फाइटर आ रहे हैं। आप इनएक्टिव होकर सिर्फ अपनी पॉपुलैरिटी के ऊपर वेट आउट नहीं कर सकते हो टाइटल शॉट के लिए, आपको फाइट करते रहना होगा, अपने आप को प्रूव करते रहना होगा, वरना ऑडियंस और ufc दोनों नए फाइटर्स की तरफ चली जाएगी। तो let's hope कि Khamzat Chimaev की जल्दी से कोई फाइट न्यूज़ आए रमदान।
के लिए अगर के बाद।
तुम्हें फाइट न्यूज़ चाहिए कि अगली फाइट अपडेट किसकी आने वाली है, तो तुम जान सकते हो कि इस्लाम मगाशेव किससे फाइट करेंगे अगली, उनकी अगली फाइट कब और किसके साथ हो सकती है उसके ऊपर मैंने एक वीडियो बनाया है, तो तुम ये वाला वीडियो यहाँ पे क्लिक करके चेकआउट कर सकते हो, इसमें मैंने पूरा एक्सप्लेन कर दिया।
तक है।
अगर तुम्हें ufc का कंटेंट ऐसे ही हिंदी में देखना पसंद है, तुम्हें चैनल की वीडियोस पसंद आती है तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब भी कर देना। वीडियोस अगर पसंद आ रही है तो उसको लाइक भी करना। टिल then मिलता हूँ आप सबको नेक्स्ट अपडेट के साथ। Bye bye.